Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
Bollywood industry के कोई ना कोई किस्से सुर्खियों में छाए रहते हैं, जो दर्शकों को बेहद दिलचस्प लगते हैं। वैसे देखा जाए तो फिल्म इंडस्ट्री एक ऐसी जगह है जहां पर कब क्या हो जाए इसके बारे में बता पाना बहुत ही मुश्किल है। अक्सर देखा गया है कि किसी न किसी स्टार से जुड़ा हुआ कोई ना कोई किस्सा सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल होता रहता है। इसी बीच Mithun Chakraborty और Hema Malini का एक किस्सा सामने आया है। दरअसल एक फिल्म को लेकर Mithun Chakraborty और Hema Malini के बीच बहुत ज़ोरदार बहस हो गई थी। आपको बता दें कि Hema Malini और Mithun Chakraborty दोनों ही बॉलीवुड का बड़ा नाम रहे हैं और आज ये दोनों राजनीति में भी सक्रिय हैं। अभिनेता Mithun Chakraborty इन दिनों चर्चा में भी बने हुए हैं। हाल ही में अभिनेता Mithun Chakraborty ने बीजेपी ज्वाइन करके राजनीति में एंट्री की है। बीजेपी ज्वाइन करने के बाद Mithun Chakraborty ने जो भाषण दिया वो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। तो वहीं Hema Malini मथुरा से दूसरी बार लोकसभा सांसद बनी है। Hema Malini और Mithun Chakraborty ने एक साथ कई फिल्मों में काम किया है और आज ये दोनों सितारे बीजेपी से जुड़े हैं। परंतु एक फिल्म के दौरान इन दोनों सितारों के बीच खूब बहस हो गई थी। आज हम आपको इन दोनों के बीच का एक ऐसा किस्सा बताने जा रहे हैं जो आप लोगों ने शायद ही कभी सुना होगा। जब ये दोनों सितारे बुलंदियों पर थे तब उन्हीं दिनों में Mithun Chakraborty और Hema Malini को लेकर एक फिल्म बनाई गई थी और इस फिल्म के दौरान Hema Malini Mithun Chakraborty से भिड़ गई थी। जी हां, आपको बता दें कि ये पूरा मामला साल 1988 का है, जब Mithun Chakraborty और Hema Malini को फिल्म गलियों का बादशाह में कास्ट किया गया था। ये फिल्म साल 1989 में रिलीज़ हुई थी। उस समय के दौरान Hema Malini फिल्म इंडस्ट्री की मशहूर अभिनेत्री ही थी, वहीं Mithun Chakraborty भी उस समय बड़े स्टार हुआ करते थे। इस फिल्म के अंदर Hema Malini और Mithun Chakraborty के काफ़ी रोमांटिक सीन्स भी फिल्माए गए थे। खबरों के अनुसार ऐसा बताया जाता है कि उस समय के दौरान Mithun Chakraborty ने ये कहा था कि Hema Malini के मुकाबले फिल्म में उनके सीन अधिक रखे जाए। उन्होंने Hema Malini के कुछ सीन हटा देने के लिए भी कहा था। जब Hema Malini को निर्देशक और Mithun Chakraborty के बीच हुई इस बातचीत का पता चला तो अभिनेत्री काफ़ी नाराज़ हो गई थी। Hema Malini को जब ये बात पता चली कि फिल्म में उनके और Mithun Chakraborty के निभाए गए कुछ Romantic SCENE को फिल्म से हटा दिया गया है, तब उसके बाद Hema Malini का गुस्सा बहुत ज़्यादा बढ़ गया और वह गुस्से में निर्देशक के पास पहुंची।
तब Hema Malini ने Mithun Chakraborty और निर्देशक शेर जंग से ये कहा था कि अगर फिल्म में इंटीमेट सीन नहीं रखने गए थे तो फिल्म आई क्यों। उन्होंने इसकी तुलना शोषण तक से कर दी थी। Hema Malini से मिथुन और डायरेक्टर ने ये कहा था कि जिन सीन की फिल्मों में आवश्यकता नहीं लग रही थी उसको उन्होंने हटाया है। इस पर Hema Malini ने कहा कि आप दोनों के बीच की सारी बातें मुझे पता लग चुकी है और मैं ये भी बात जानती हूँ कि मेरे सीन क्यों हटे हैं। बाद में Hema Malini ने फिल्म के दूसरे अभिनेता राजकुमार से भी इस पूरे मामले के बारे में शिकायत की थी। तब राजकुमार ने भी डायरेक्टर को डांट लगाई थी। बस उस फिल्म के बाद Mithun Chakraborty और Hema Malini के बीच लंबे समय तक कड़वाहट बनी रही थी, लेकिन समय के साथ साथ सारी चीज़ें सुधरती गई और उनमें फिर से दोस्ती हो गई।
Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.